The story of partition. दोस्तों, 14 अगस्त 1947 के खत्म होने में बस कुछ ही वक्त बचा था और आधी रात को इतिहास लिखा जाना था। नई दिल्ली में स्थित कंस्टिट्यूएंट असेंबली के मिडनाइट सेशन को एड्रेस करने आए जवाहरलाल नेहरू ने एक ऐतिहासिक भाषण दिया। नाम था ट्रिस्ट विद डेस्टिनी। जिस तरह नेहरू आजादी को लेकर होपफुल थे, वैसे ही उनका भाषण भी बेहद होपफुल था। उन्होंने भारत की आजादी को अनाउंस किया और कहा, At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and freedom. Constituent Assembly खचाखच भरी थी, सारे दलों के नेता मौजूद थे, लेकिन भारत की आजादी के सबसे बड़े नेता महात्मा गांधी वहां नहीं थे। तो कहां थे गांधी? दोस्तों, वो गांधी जिन्हें नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आपसी मतभेद के बावजूद राष्ट्रपिता या father of the nation declare किया, वो दिल्ली से हजारों किलोमीटर दूर नोआखली में थे। जी हां, जब देश आजादी का जश्न मना रहा था, तब गांधी बंगाल के नोआखली में लगी आग को बुझाने की कोशिश कर रहे थे। हमारी आज की कहानी इसी आग की है जो आजादी के वक्त पूरे देश में सुलग रही थी। आज की कहानी उस घटना की है जिसने आजादी के जश्न को फीका कर दिया। वो घटना जिसने भारत को अंग्रेजी हुकूमत से आजादी तो दिलाई, लेकिन ऐसी कीमत पर जिसका हिसाब भी लगा पाना नामुमकिन था। ये कहानी है दो ऐसे मुल्कों की स्थापना की जो 75 साल बाद भी एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं। दोस्तों, ये कहानी है भारत के विभाजन की। India divided at the stroke of the midnight hour. 15 August 1947, लगभग 200 सालों के दमन के बाद ब्रिटिश राज ने भारत छोड़ा और भारतीय उपमहाद्वीप दो आजाद देशों में विभाजित हुआ। हिंदू मेजॉरिटी सेक्युलर india और मुस्लिम मेजॉरिटी सेक्युलर पाकिस्तान। भारत तो आज भी सेक्युलर है, लेकिन पाकिस्तान का सेक्युलरिज्म 1955 में खत्म हो गया और वो एक इस्लामिक स्टेट बन गया। खैर, पार्टीशन का अंदाजा 1947 के पहले ही लगाया जा रहा था और जब ब्रिटिशर्स के india एग्जिट की अटकलें तेज हुई तो हजारों लाखों की संख्या में हिंदू, सिख और मुस्लिम्स पाकिस्तान और india के बीच माइग्रेट करने लगे। पर इनमें से कई लाखों लोग तो बॉर्डर पर पहुंच ही नहीं पाए। पार्टीशन की खबरें तेज हुईं और ब्रिटेन एक हेस्टी विड्रॉल के प्लान्स बनाने लगा। परिणाम स्वरूप भारत में अव्यवस्था और अराजकता के बादल छा गए। इस अराजकता के सबसे बड़े शिकार बने दो बॉर्डर प्रोविंसेस, पंजाब और बंगाल, जहां दंगों की आग सुलगने लगी। अंग्रेजों ने यह विभाजन पेपर पर लाइंस खींचकर तो कर दिया, पर ऑन ग्राउंड इसका अंजाम था हजारों लाखों लोगों का कत्लेआम और डिस्प्लेसमेंट।
महिलाओं के साथ रेप्स हुए और बच्चों को किडनैप कर बाजारों में बेच दिया गया। नरसंहार, सेक्सुअल वायलेंस, डकैती, लूट, फोर्स्ड कन्वर्जन्स, ये सब आम बात हो गई थी। एक रिपोर्ट के हिसाब से लगभग पिछहत्तर हजार औरतों का हिंसक भीड़ और दंगाइयों द्वारा रेप किया गया और यह सिर्फ रिकॉर्डेड डेटा है। इन रियलिटी तो यह नंबर लाखों में था। पड़ोसी ही पड़ोसी का दुश्मन बन गया। हैवानियत अपने चरम पर थी। फेमस लेखक सादत हसन मंटो उस दौर में विभाजन के इस भयावह रूप को अपनी कहानियों में बताते रहे। खुशवंत सिंह ने भी अपनी किताब अ ट्रेन टू पाकिस्तान में पार्टीशन के इस कुरूप चेहरे की चर्चा की। देश भर में फैली इस अराजकता ने देश को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को झकझोर कर रख दिया। हजारों सालों से लार्जली एक शांतिपूर्वक माहौल में रह रहे लोग अचानक दुश्मन बन गए और उनके बीच बॉर्डर्स बना दिए गए। लेकिन दोस्तों, ये दुश्मनी अचानक से पैदा नहीं हुई थी। इस दुश्मनी का जन्म एक कॉन्शियस प्रोसेस या सोची समझी साजिश के तहत हुआ। ये कॉन्शियस प्रोसेस क्या था, आगे हम उसकी ही चर्चा करेंगे और देखेंगे कहानी भारत की रोड टू पार्टीशन की। Two nation theory, road to partition. दोस्तों, india का पार्टीशन उस लास्ट मिनट अग्रीमेंट का नतीजा था जिसके तहत ब्रिटिशर्स भारत को आजादी देने वाले थे। लेकिन इस पार्टीशन के बीज कब बोए गए, इसकी कहानी काफी पुरानी है। ब्रिटिशर्स के खिलाफ जब आजादी की लड़ाई छेड़ी गई तो इंडियन नेशनल कांग्रेस उस लड़ाई का सबसे प्रोमिनेंट ऑर्गेनाइजेशन बन के उभरा। इसका फॉर्मेशन 1885 में दादा भाई नौरोजी, ए ओ ह्यूम और डी सी वाचा जैसे नेताओं ने किया था। लेकिन पार्टीशन तक आते आते इसका मेन कंट्रोल महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू जैसे नेताओं के हाथ में चला गया। इंडियन नेशनल कांग्रेस और उसके मोस्ट प्रोमिनेंट नेता including Mahatma Gandhi one nation के आइडिया के सपोर्टर थे। यानी वो मानते थे कि देश में रहने वाले अलग-अलग धर्म और जाति के लोग एक राष्ट्र बनाते हैं और वो उसमें पीसफुली रह सकते हैं। यही वजह थी कि महात्मा गांधी पार्टीशन से इतने आहत हुए कि जब दिल्ली में कांग्रेस आजादी का जश्न मना रही थी, तब गांधी नोआखली जाकर दंगाइयों को हथियार रखने के लिए मना रहे थे। गांधी का वन नेशन का सपना टूट गया था, वो खुद भी टूट गए थे। खैर, कांग्रेस और गांधी के आइडियाज के खिलाफ सबसे बड़ा ऑपोजिशन आया राइट विंग पॉलिटिकल ग्रुप से, जिनका जन्म कांग्रेस के सेक्युलरिज्म के अगेंस्ट एक रिएक्शन के रूप में हुआ था। मुस्लिम लीग जैसे ऑर्गेनाइजेशंस जो माइनॉरिटीज को रिप्रेजेंट करने का दावा कर रहे थे, उन्होंने स्पेसिफिकली कांग्रेस के वन नेशन के आइडिया को चैलेंज किया।
लीग के सबसे ताकतवर नेता मोहम्मद अली जिन्ना ने कांग्रेस को हिंदू ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया और गांधी पर हिंदू मेजोरिटेरियनिज्म को प्रमोट करने का आरोप लगाया। जिन्ना ने देश के मुस्लिम्स को यह बोला कि चूंकि 80% लोग भारत में हिंदूज हैं और डेमोक्रेसी में मेजॉरिटी वोट से ही सरकार बनती है, इसलिए आने वाले समय में मुस्लिम्स के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन होगा, इसलिए मुस्लिम्स को एक अलग देश बनाने की जरूरत है। जिन्ना ने अपनी टू नेशन थियरी में यह भी कहा कि मुस्लिम्स और हिंदूज के इंटरेस्ट्स अलग-अलग हैं और इसलिए वो एक देश में शांति से कभी रह ही नहीं सकते। लीग के अलावा डॉक्टर शशि थरूर कहते हैं कि ऐसे ही सिमिलर आर्ग्यूमेंट्स हिंदू महासभा के नेता विनायक दामोदर सावरकर भी दे रहे थे। डॉक्टर थरूर अपनी किताब Why I am a Hindu में यह दावा करते हैं कि टू नेशन थियरी के सबसे पहले दावेदार सावरकर थे, जिन्होंने 1937 में इस थियरी को प्रोपाउंड किया, much before Muslim League's Pakistan resolution of 1940। Theory किसने पहले दी, किसने बाद में, या किसने दी या किसने नहीं दी, या किसकी थियरी कैसे डिफरेंट थी, इस पर तर्क और वितर्क आज भी जारी हैं। लेकिन एक बात साफ है और वो ये कि टू नेशन का आइडिया जन्म ले चुका था और ये इंडियन पॉलिटिकल अवेकनिंग का वो नेगेटिव आउटकम था जो विभाजन का कारण बनने वाला था। एक और बात काफी क्रूशल है, टू नेशन थियरी और देश में बढ़े हिंदू मुस्लिम डिवाइड के लिए कांग्रेस मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा कॉन्फ्लिक्ट से भी ज्यादा रिस्पॉन्सिबल ब्रिटिशर्स थे। चलिए देखते हैं कैसे। Laying the foundation, partition and British divide and rule. अंग्रेज जब भारत आए तो उन्होंने कई रिबेलियंस और रिवोल्ट्स फेस किए। 1857 का विद्रोह अंग्रेजी ताकत के लिए सबसे बड़ा एग्जिस्टेंशियल थ्रेट बना, क्योंकि इसमें हिंदू मुस्लिम यूनिटी बढ़ चढ़ कर देखी गई। कई हिंदू लीडर्स ने मुगल एम्परर बहादुर शाह जफर के अंडर अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह छेड़ दिया था। ब्रिटिशर्स ने इस विद्रोह को कुचल तो दिया, लेकिन उन्होंने ये कंक्लूड किया कि अगर उन्हें india में राज करना है तो उन्हें हिंदू मुस्लिम यूनिटी को ब्रेक करना ही होगा। इसलिए उन्होंने डिविडे एट इम्पेरा नाम के एक ओल्ड रोमन मैक्सिम पर based divide and rule policy अपनाई और अपनी पॉलिसीज के थ्रू वो हिंदू मुस्लिम डिवाइड को बढ़ावा देने लगे। ऐसा नहीं है कि हिंदू मुस्लिम कॉन्फ्लिक्ट पहले नहीं था, लेकिन उसका स्केल काफी लोकलाइज्ड था और इतिहासकार दावा करते हैं कि लार्जली हिंदू मुस्लिम्स india में पीसफुली ही रहते थे। यही भारतीय सिविलाइजेशनल ग्लोरी का प्रतीक बना। लेकिन British divide and rule policy ने हिंदू मुस्लिम डिवाइड को एक नेशनल या राष्ट्रीय अवतार दे दिया। डिवाइड एंड रूल सिर्फ रिलीजियस लाइंस में नहीं हुआ, बल्कि ये हर पॉसिबल एंगल से किया गया। सिख्स को मुस्लिम्स के अगेंस्ट, एक कास्ट को दूसरी कास्ट के अगेंस्ट, एक रीजन को दूसरे रीजन के अगेंस्ट, ट्राइबल्स को नॉन ट्राइबल्स के अगेंस्ट एंड सो ऑन। ये डिवाइड एंड रूल हमें कई ब्रिटिश पॉलिसीज में दिखता है।
1857 की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने सिख्स, पठान्स और गुरखास को अपीज करने के लिए मिलिट्री रिक्रूटमेंट में डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी को अडॉप्ट किया। ऐसा इसलिए क्योंकि सिख्स, पठान्स और गुरखास ने ब्रिटिशर्स को विद्रोह में सपोर्ट किया था, जबकि अवध, बिहार और साउथ के सोल्जर्स के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन हुआ क्योंकि ये 1857 विद्रोह के मेन सपोर्टर्स थे। इसके अलावा कास्ट बेसिस पर डिवीजन के लिए ब्रिटिशर्स ने कास्ट बेस्ड रेजिमेंट्स भी क्रिएट किए। ब्रिटिशर्स ने बाकी के एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स में भी डिस्क्रिमिनेशन कर स्पेसिफिक कम्युनिटीज को अपीज करना चालू किया। कई एजुकेटेड और इन्फ्लुएंशियल लीडर्स को इस्तेमाल करके भी ब्रिटिशर्स ने रिलीजियस डिवाइड को फ्यूल किया। फॉर एग्जाम्पल, ब्रिटिशर्स ने actively Muslim reformer Sir Syed Ahmad Khan को पेट्रोनाइज किया और उनसे अर्ज किया कि वो मुस्लिम्स को इंडियन नेशनल कांग्रेस को बॉयकॉट करने के लिए मनाएं। समय और सिचुएशन के हिसाब से जो भी ग्रुप अंग्रेजों को फेवरेबल लगता वो उन्हें अपीज करते और सोसाइटी का विभाजन करते। ये पूरी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी अपने चरम पर तब पहुंची जब 1909 का मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आया। इसके तहत मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया। इसके तहत मुस्लिम ही मुस्लिम कैंडिडेट को वोट कर सकता था और इसीलिए इसे कम्युनल इलेक्टोरेट भी कहा गया। इसने हिंदू मुस्लिम डिफरेंसेस को पॉलिटिसाइज और नेशनलाइज कर दिया और अब किसी भी प्रकार का रिकंसिलिएशन मुश्किल लगने लगा। कुछ हिस्टोरियंस तो यह भी दावा करते हैं कि 1857 के बाद हुए ऑलमोस्ट सारे दंगों को अंग्रेजों ने ही क्रिएट किया था। ब्रिटिश कलेक्टर्स सीक्रेटली हिंदू पंडित्स को पैसे देकर मुस्लिम्स के अगेंस्ट स्पीच देने को कहते और मौलवियों को पैसे देकर हिंदूज के अगेंस्ट स्पीच देने को। सिस्टमैटिक कम्युनल पॉइजन कोलोनियलिज्म का वो कुरूप चेहरा है जो हमारे समाज को आज तक हॉन्ट करता है, न सिर्फ भारत में बल्कि पूरे साउथ एशिया में। खैर, 25% पॉपुलेशन के साथ मुस्लिम्स British India की लार्जेस्ट रिलीजियस माइनॉरिटी थे। वेस्टर्न प्रोविंसेस जैसे सिंध, पंजाब, एनडब्ल्यूएफपी और ईस्ट में बंगाल प्रोविंस के कई एरियाज में तो वो मेजॉरिटी में भी थे। यही वजह है कि Muslim Hindu divide British policy का प्रायोरिटी रहा। इंपीरियल रूल में मुस्लिम्स को कई पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव एडवांटेजेस दिए गए, जिनके प्रति वो 1947 तक अकस्टम्ड हो गए थे। उन्हें डर था कि आजादी के बाद शायद उनसे ये बेनिफिट्स छीन लिए जाएंगे, स्पेशली अगर कांग्रेस पावर में आई तो। ऊपर से जिन्ना ने ऑलरेडी कांग्रेस को हिंदूज की पार्टी डिक्लेयर कर दिया था। 1945-46 में मुस्लिम लीग को प्रोविंशियल इलेक्शन में मेजॉरिटी मुस्लिम वोट्स मिले और अब मुस्लिम लीग ये दावा करने लगी कि वो मुस्लिम्स की सोल रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है। चलिए अब देखते हैं कि कैसे ब्रिटिश हेस्टी विड्रॉल ने सिचुएशन को बद से बदतर बना दिया। The hasty British withdrawal.
दोस्तों, वर्ल्ड वॉर टू में सेटबैक्स फेस कर रहा ब्रिटिश एम्पायर अपनी ग्लोबल हेजेमनी ऑलरेडी खो चुका था। ऊपर से 1942 में महात्मा गांधी ने क्विट इंडिया मूवमेंट में करो या मरो का नारा दे दिया था। अंग्रेज वॉर जीतने के लिए इंडियंस का सपोर्ट चाहते थे और इसलिए उन्हें कांग्रेस के सपोर्ट की जरूरत थी। इसीलिए उन्होंने कई एक्टिव एफर्ट्स लिए for constitutional reforms. August offer, Cripps mission और कैबिनेट मिशन india में कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स देने और आजादी की पॉसिबिलिटी को एक्सप्लोर करने के लिए भेजे गए। लेकिन इन सभी ने पाकिस्तान के फॉर्मेशन को लार्जली रिजेक्ट कर दिया। पर मार्च 1940 में मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान रेजोल्यूशन को पास कर सिचुएशन को काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेट कर दिया था। लीग के लिए इस रेजोल्यूशन को इंप्लीमेंट करवाना एक क्रेडिबिलिटी टेस्ट था और ऐसे में कॉन्स्टिट्यूशनल एफर्ट्स को लेकर लीग और कांग्रेस में सेटलमेंट नामुमकिन लग रहा था। 1947 के कैबिनेट मिशन को कांग्रेस और लीग दोनों ने रिजेक्ट कर दिया और जिन्ना ने पाकिस्तान के लिए डायरेक्ट एक्शन लॉन्च कर दिया। इसका नतीजा था large scale communal violence. अगस्त 1946 में द ग्रेट कैलकाटा किलिंग्स में लगभग 4000 लोग मारे गए और एक लाख से ज्यादा लोग बेघर हो गए। उधर मार्च 1947 में माउंटबैटन नए वाइसरॉय बना दिए गए, जिनका एम था ब्रिटिशर्स का india से स्पीडी विड्रॉल। आज अमेरिकन स्पीडी विड्रॉल ने जिस तरह का केओस अफगानिस्तान में क्रिएट किया है, वैसा ही कुछ तब भारत में हुआ। जून थर्ड को माउंटबैटन ने कांग्रेस और लीग को अल्टीमेटम दे दिया और कहा कि अगस्त 1947 तक ब्रिटिशर्स भारत छोड़ देंगे। इतने साल के कॉन्फ्लिक्ट के बाद अब नेताओं के पास कोई ऑल्टरनेटिव नहीं था। उनके पास केवल दो चॉइसेस थी। या तो वो बिना किसी सोल्यूशन के एक अराजक आजाद भारत को एक्सेप्ट करें, जहां प्रिंसली स्टेट्स अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर देश को फ्रैगमेंट कर डालें, या फिर वो पार्टीशन को चूज कर केवल दो स्टेट्स बनाकर इस अराजकता को अवॉइड करें। मोस्ट लीडर्स जो टू सेपरेट स्टेट्स को अपोज कर रहे थे, उन्हें भी इस सेटलमेंट को मजबूरी में एक्सेप्ट करना पड़ा। और इसके मेन कल्प्रिट थे अंग्रेज, उनकी कॉन्शियस डिवाइसिव पॉलिसी और उनका इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर। खैर, पाकिस्तान को सिरिल रैडक्लिफ द्वारा डिमार्केटेड बाउंड्रीज के तहत सेपरेट कर दिया गया। पाकिस्तान ने 14 अगस्त को अपना इंडिपेंडेंस सेलिब्रेट किया और india ने 15 अगस्त को। नए बॉर्डर्स ऑफिशियली 17 अगस्त को अप्रूव हुए, लेकिन हेस्टी विड्रॉल का एक और नतीजा था इररिस्पॉन्सिबली डिमार्केटेड बाउंड्री। रैडक्लिफ ने बाद में एडमिट किया कि उनके द्वारा बनाई गई boundaries out of date maps और सेंसस मटेरियल पर बेस्ड थी। Indians torn apart, who was responsible for violence?
होना क्या था, पार्टीशन अनाउंस हुआ और दंगे भड़क उठे। लाखों लोग सेफर टेरिटरी के लिए माइग्रेट करने लगे, मुस्लिम्स पाकिस्तान की ओर और हिंदू और सिख india की ओर। एस्टिमेट्स के हिसाब से लगभग 1.5 करोड़ लोगों को डिस्प्लेसमेंट झेलना पड़ा। डेथ्स की बात करें तो लगभग 2 से 20 लाख लोगों के मारे जाने की खबरें हैं। पार्टीशन ने न सिर्फ वायलेंट डेथ्स को जन्म दिया, बल्कि लोग डिजीज, भुखमरी और डेप्रिवेशन से भी मरे। कई हिस्टोरियंस तो ये भी कहते हैं कि भले ही पार्टीशन को अवॉइड कर पाना 1947 में मुश्किल था, लेकिन वायलेंस, डेथ और डेप्रिवेशन शायद अवॉइड किया जा सकता था। जिस तरह से पार्टीशन के जिम्मेदार मेनली अंग्रेज थे, वैसे ही इस जेनोसाइड और क्राइसिस के जिम्मेदार भी वही थे। ब्रिटिशर्स खुद के लोगों को बचाने में बिजी रहे और पंजाब और बंगाल में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने से परहेज करते रहे। इसीलिए कहते हैं कि ये मैसिव क्राइसिस क्रिएट करने के बाद भी केवल 6 से 7 ब्रिटिशर्स ही इस दौर में मारे गए। चलिए अब देखते हैं कि विभाजन ने पोस्ट कॉलोनियल साउथ एशिया को कैसे बदल दिया। Impact on post colonial South Asia. दोस्तों, इस ब्लडी पार्टीशन ने भारत को ही नहीं बल्कि पूरे साउथ एशिया को बदल कर रख दिया। एक तरफ जहां हजारों साल तक डाइवर्सिटी इंडियन सबकॉन्टिनेंट का हॉलमार्क रही और अलग-अलग कम्युनिटीज के लोग सद्भावना से रहते थे, वहीं दूसरी ओर पार्टीशन के हॉरर ने एक लॉन्ग लास्टिंग ट्रस्ट डेफिसिट को जन्म दिया। यह सिर्फ india में नहीं हुआ बल्कि पाकिस्तान और करंट डे बांग्लादेश में भी हुआ। भले ही पाकिस्तान सिर्फ मुस्लिम्स के लिए क्रिएट किया गया था, लेकिन इन रियलिटी ऐसा हुआ नहीं। वेस्ट पाकिस्तान में लगभग 1.6% नॉन मुस्लिम्स थे। ईस्ट पाकिस्तान या मॉडर्न डे बांग्लादेश में लगभग 22% नॉन मुस्लिम्स और india में लगभग 10% मुस्लिम्स 1951 के सेंसस के हिसाब से बच गए। यह सब्सटैंशियल नंबर था, स्पेशली india और बांग्लादेश में। पार्टीशन में हुई हिंसा का इंपैक्ट इन तीनों देशों में इतना गहरा हुआ कि समय-समय पर यह राइट्स के रूप में दिखाई देता है। इसी रिलीजियस स्ट्राइफ का नतीजा था एक रिलीजियस फैनेटिक द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या। अंग्रेज चले गए, लेकिन उनका फैलाया हुआ जहर रहा और इसने इन देशों में एक्सट्रीम आइडियोलॉजीज को और ज्यादा फ्यूल किया और एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस अपना प्रोपेगेंडा चलाते रहे। खैर, सबसे ज्यादा खराब कंडीशन थी रेफ्यूजीज की, जो डेप्रिवेशन फेस करते रहे। उनका रिहेबिलिटेशन स्टेट के लिए सबसे बड़ा चैलेंज बना। दिल्ली रेफ्यूजी क्राइसिस का मेजर सेंटर था। रेफ्यूजी क्राइसिस 1947-48 में कश्मीर को लेकर हुए इंडिया पाक वॉर के चलते और ज्यादा इंटेंस हो गई और रेफ्यूजीज और ज्यादा तेजी से माइग्रेट करने लगे।
लोग छोटे छोटे ग्रुप्स में 1960s तक माइग्रेट करते रहे because of discrimination faced. India ने तो फिर भी ऑफिशियली खुद को सेक्युलर डिक्लेयर कर माइनॉरिटी प्रोटेक्शन का जिम्मा उठाया, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं हुआ। दोस्तों, ये इतिहास 75 साल बाद भी भारत और पाकिस्तान के रिश्तों को गाइड करता है, जहां एलओसी के अक्रॉस आए दिन सीज फायर वायलेशंस होते हैं। दोनों देश आज न्यूक्लियर आर्म्ड हैं और इसीलिए दुनिया भर के देश न्यूक्लियर वॉर की पॉसिबिलिटी से परेशान रहते हैं और इसीलिए former US president Bill Clinton ने एलओसी को the most dangerous place in the world बताया था।